गूगल से Traffic लाने के लिए मोस्ट ऑफ द यूजर्स क्या ट्राई करते हैं, हमारे ब्लॉग में कंटेंट कैसे लिखे जिससे कि आपका कंटेंट यहां पर टॉप टेन में है। लेकिन एक सबसे मेजर पार्ट है इमेजेस, जिसको बारे में बहुत सारे लोगों को कम पता है। तो दस हजार कीवर्ड्स में एवरीडे अठारह परसेंट से ज्यादा मेन टॉप टेन जो पेजेस आते हैं वहां पर इमेजेस भी रैंक करती है। कोई भी इमेज हाई एमबी और हाई रिजोल्यूशन में आपको नहीं रखना है। अभी आप बोलेंगे भाई इसमें तो बहुत ही टिपिकल प्रोसेस हो जाएगा, हम जो भी इमेज अपलोड करेंगे उसको कॉम्प्रेस करना है फिर अपलोड करना है। जी नहीं, अगर मैं गूगल में जाके सर्च करता हूं future of AI in business, ऐसा कोई भी आप कीवर्ड सर्च करते हैं तो आप देख पाएंगे कि गूगल पे बहुत टाइप के रिजल्ट्स रैंक करता है, जिसको एसईआरपी बोलते हैं, सर्च बोलते हैं। जैसे कि कोई अपनी एड चला रहा है वो दिख रहा है, यहाँ पे फीचर स्निपेट दिख रहा है, यहाँ पे एफएक्यूज दिख रहा है, यहाँ पर ऑर्गेनिक ब्लॉग पोस्ट के लिंक दिख रही है, Videos दिख रहे हैं। लेकिन इसी के साथ में एक इंटरेस्टिंग चीज यहां पर रैंक कर रही है जिसका नाम है इमेजेस। जी हां, Google along with all the blog post और बाकी सारी चीजों के अलावा यहां पर एक और चीज रैंक करता है जिसका नाम है इमेज। सिमिलरली अगर मैं नया कोई कीवर्ड सर्च करता हूं हाउस डेकोरेशन आइडिया, यहां पर आप देखेंगे कि इनिशियल कुछ रिजल्ट सिर्फ और सिर्फ इमेजेस से भरे पड़े हैं। लेकिन इसके नीचे अगर आप जाएंगे तो यहां पर आपको ऑर्गेनिक ब्लॉग पोस्ट के लिंक दिखाई देगी। और द इंटरेस्टिंग पार्ट, इसी ब्लॉग पोस्ट की इमेजेस यहां पर टॉप में रैंक कर रही हैं। अगर आप इसमें से किसी भी इमेज को क्लिक करते हैं ये डायरेक्टली आपको उस ब्लॉग पोस्ट के अंदर पहुंचा देता है। दैट मींस कि गूगल से Traffic लाने के लिए मोस्ट ऑफ द यूजर्स क्या ट्राई करते हैं, हमारे ब्लॉग में कंटेंट कैसे लिखे, उसका ऑन पेज SEO कैसे करें, ऑफ पेज SEO क्या करें, जिससे कि आपका कंटेंट यहां पर टॉप टेन में है। लेकिन एक सबसे मेजर पार्ट है इमेजेस, जिसको बारे में बहुत सारे लोगों को कम पता है या फिर उनको पता ही नहीं है कि इसके अराउंड कैसे ऑप्टिमाइज करना है। एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, अकॉर्डिंग टू मॉज, मॉज क्या करता है, हर रोज दस हजार से ज्यादा अलग-अलग कीवर्ड्स को ट्रैक करता है और यह देखता है कि इन दस हजार कीवर्ड्स में जो टॉप टेन में रिजल्ट्स आ रहे हैं उसमें कितने परसेंटेज ऑर्गेनिक ब्लॉग पोस्ट आ रहे हैं, कितने परसेंटेज Videos आ रहे हैं, कितने परसेंटेज इमेजेस आ रहे हैं। और द इंटरेस्टिंग पार्ट इज, अगर आप इसको स्क्रॉल करके देखेंगे तो दस हजार कीवर्ड्स में एवरीडे अठारह परसेंट से ज्यादा मेन टॉप टेन जो पेजेस आते हैं वहां पर इमेजेस भी रैंक करती है, जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे हो। और ये इमेजेस कुछ अलग से नहीं होता है, अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको उस ब्लॉग पोस्ट में विजिट करने का ऑप्शन देता है। तो अल्टीमेटली आप आपके ब्लॉग पोस्ट को इमेज के जरिए रैंक करवा सकते हैं और ये स्टैटिस्टिक्स डेली चेंज होता रहता है। इसके अकॉर्डिंगली 18 टू 90 परसेंट जब भी कोई रिजल्ट डिस्प्ले होता है तो उन सारे कीवर्ड्स पे कहीं ना कहीं इमेजेस भी रैंक करती हैं। तो क्यों ना आप ऑर्गेनिक ब्लॉग पोस्ट को छोड़कर इमेज सर्च रैंकिंग पे फोकस कर सकते हैं, जिससे कि आपका Traffic एडिशनल इंक्रीज हो सकता है। क्योंकि जिस तरीके से गूगल चेंजेस और अपडेट्स रोल आउट कर रहा है उसमें सबसे ज्यादा अगर कुछ इंपैक्ट हो रहा है तो वो है blog post, organic blog post की रैंकिंग। लेकिन अभी भी कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पर अगर आप इमेजेस पे काम करेंगे तो हो सकता है कि अभी भी आप टॉप टेन तक पहुंच सकते हैं। और आज के वीडियो में मैं आपको ऐसे तीन तरीके बताऊंगा जिससे कि आप आपकी वेबसाइट की इमेजेस को टॉप 10 पे ला सकते हैं विथ लाइव एग्जीक्यूशन। तो गाइस, मेरा नाम है कीर्ति व्यास। अगर आपको SEO, ब्लॉगिंग, एफिलिएट और वर्डप्रेस में कुछ भी इंटरेस्ट रखते हैं तो ये चैनल आपके लिए प्रीमियम टिप्स लेकर के आता है। सिर्फ इसकी एक मिनिमम फीस है। अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो, एग्जिस्टिंग है तो लाइक कर दो। इस चैनल पे जैसे कि हमने प्रीवियसली एक वीडियो बनाया था क्यों ब्लॉगिंग डेड होता जा रहा है, लेकिन अभी भी इसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं। उसमें एक हमने बात की थी वेबसाइट डेवलपमेंट और वर्डप्रेस के अराउंड। तो अगर आप चाहते हैं कि इस चैनल पे वर्डप्रेस के अराउंड बहुत सारे टेक्निकल हेल्पफुल टिप्स आए, मुझे कमेंट करके बताओ ताकि मैं उस पर पूरी डिटेल सीरीज लेके आऊंगा, जिससे आप किसी भी तरीके की कोई भी वेबसाइट कभी भी बना सकते हैं। बिना किसी फर्दर डिले के चलते हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। अगर आप देख पाएंगे यहाँ पे, जैसे कि हमने पहले डिस्कस किया कि किस किस टाइप के कीवर्ड्स पे क्या क्या रैंक करता है और इमेज का क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अभी बात करते हैं अगर आपको आपकी वेबसाइट की इमेजेस को रैंक करना है तो करना क्या होगा। सबसे पहले आपको करना होगा इमेज का SEO। That means कि जो भी इमेज आप आपकी वेबसाइट में ऐड कर रहे हैं उसमें आपको तीन चीजें करनी है। वो तीन चीजें क्या है? सबसे पहली चीज, अगर आप यहां पे देखेंगे आपको जो भी इमेज ऐड करेंगे उसके साथ में आपको अल्ट टेक्स्ट ऐड करना है। एग्जाम्पल के लिए ये मेरा एक वर्डप्रेस का ब्लॉग है। इस पर्टिकुलर ब्लॉग पोस्ट में मान लीजिए कि मैंने पूरा कंटेंट लिख दिया है। इसके बाद दो टाइप की इमेजेस आप ऐड करते हैं, या तो कंटेंट के मिडिल में ऐड करते हैं या फिर यहां पर एक फीचर इमेज ऐड करते हैं। और जो फीचर इमेज होती है अगर आप देखेंगे तो आपकी वेबसाइट पे आपको होम पेज पे या फिर आपके ब्लॉग पोस्ट के साथ में जो अटैच्ड इमेज होती है इसको कहा जाता है फीचर्ड इमेज। लेकिन जब भी आप ब्लॉग पोस्ट के अंदर कोई इमेज ऐड करते हैं तो उसको कहते हैं ब्लॉग पोस्ट की इमेजेस। तो आप जो कोई भी इमेज ऐड करें उसके लिए आपको इमेज का SEO करना होगा। और ये आप कैसे करेंगे उसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करना है। स्टेप नंबर वन, मान लीजिए कि जब भी आप ब्लॉग पोस्ट लिखते हैं उसमें इमेजेस को ऐड करते हैं, तो यहां पे मैं इमेजिन करता हूं कि आप यहां पे इमेज ऐड करना चाहते हैं, आप अपलोड में जाएंगे, उस इमेज को सेलेक्ट करेंगे। जैसे इमेज को सेलेक्ट करेंगे वो इमेज मान लीजिए कि कुछ ऐसे दिखाई देती है। एग्जाम्पल के लिए ये वाली इमेज, मैंने जैसे इस इमेज को सेलेक्ट किया तो जब भी आप इमेज अपलोड करते हैं तो आपको यहां पर राइट हैंड साइड में दो तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं। यहां पर एक होता है अल्ट टेक्स्ट और दूसरा होता है टाइटल। तो मोस्ट ऑफ द यूजर्स क्या करते हैं, इस इमेज का जो भी नाम है, जैसे कि एक्चुअली नाम इसका ये वाला था जब भी मैंने इसको क्रिएट किया था, डाउनलोड किया था, लेकिन जब मैंने वर्डप्रेस में अपलोड किया तो इस इमेज के साथ में मैंने अल्ट टेक्स्ट के अंदर मेरे उस ब्लॉग पोस्ट का कीवर्ड ऐड कर दिया है। तो अगर आप देखेंगे जो मेरा ब्लॉग पोस्ट है ये वाला, मान लीजिए कि यहाँ पे मैं कोई एक और ब्लॉग पोस्ट ओपन करता हूं, मान लीजिए कि ये वाला कोई ब्लॉग पोस्ट है, तो इस ब्लॉग पोस्ट का जो भी कीवर्ड है best bio for Telegram HTML, तो अगर मैं इस पोस्ट को एडिट करता हूं या फिर 100 plus best bio for Telegram profile, तो मान लीजिए कि ये मेरा एक प्राइमरी कीवर्ड है। तो जब भी मैं इस ब्लॉग पोस्ट को लिखूंगा, इसके साथ जब भी कोई इमेज ऐड करूंगा, तो अगर आप उस इमेज को स्क्रॉल करके देखेंगे, नीचे की तरफ जाएंगे, यहां पर जो भी इमेज आपको दिखाई दे रही है ये वाली, इसको मैं सेलेक्ट करता हूं तो आपको नजर आएगा कि जब भी मैंने इस इमेज को अपलोड किया तो इसके यहां पर अल्ट टेक्स्ट में मैंने एग्जैक्टली मेरा टाइटल कॉपी कर दिया है। तो इस टाइटल में वो कीवर्ड भी है जिसके लिए मैं रैंक करना चाहता हूं, वो कीवर्ड भी है जिससे मेरा ब्लॉग पोस्ट रैंक होना चाहता है। तो यहां पर आपको ऐड करना है, क्योंकि गूगल को इमेजेस ज्यादा समझ में नहीं आती, लेकिन उसके साथ जब भी अल्ट टेक्स्ट आप ऐड कर देते हैं तो गूगल को समझ में आ जाता है कि भाई ये इमेज इस कीवर्ड के बारे में है, तो इस इमेज को मुझे इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए रैंक करना चाहिए, राइट। जैसे कि एग्जांपल के लिए अगर मैं यहां पे करता हूं कि blogging future after ChatGPT, मान लीजिए कि यहां पे मैं ये कीवर्ड सर्च करता हूं blogging future after ChatGPT, आपको यहां पर मेरा ब्लॉग पोस्ट सबसे टॉप पे दिखाई दे रहा है। सिमिलरली आप स्क्रॉल करके देखेंगे यहां पे कोई इमेज नहीं है, लेकिन अगर इमेज आती तो वो इमेज इसके साथ अटैच होकर दिखाई देती, या फिर अगर आप इमेज सर्च के ऑप्शन में जाते हैं तो यहां पर आपको ब्लॉगिंग वॉइस की इमेज कहीं ना कहीं दिखाई देगी। ये दिख रही है आपको, जो कि future of blogging after ChatGPT. जैसे आप इसको क्लिक करते हैं, किसी बंदे ने मेरी खुद की इमेज उसके ब्लॉग पोस्ट पर डाल के रखी है, लेकिन यहां पर इमेज रैंक हो रही है। तो आप देख सकते हैं ये ओरिजिनल ब्लॉग पोस्ट नहीं है, लेकिन यूजर इमेज के थ्रू भी उनके ब्लॉग पोस्ट पे जाते हैं। एंड लाइकवाइज आपको समझ में आएगा कि इमेज की SEO कितनी इंपॉर्टेंट है। तो मान लीजिए कि जब भी कोई इमेज आप अपलोड करते हैं, पहला काम करना है अल्ट टेक्स्ट जो आपको ऑप्शन आता है वहां पर आपको एग्जैक्ट अपना कीवर्ड या फिर टाइटल नेम पेस्ट कर देना जिसमें आपका कीवर्ड हो। दूसरा, ये जो टाइटल है वहां पे भी आपको as it is copy paste करना है। वेल, ये आपके रेफरेंस के लिए जब आप सर्च करेंगे, लेकिन गूगल को सबसे ज्यादा फर्क पड़ता है आप ALT TXT के अंदर क्या ऐड करते हैं। तो ये पहला स्टेप है आपको करना है इमेज SEO के लिए। जब भी इमेज अपलोड करें मेक श्योर आपका कीवर्ड इंक्लूड हो। दूसरा, जब भी आप इमेज को ऐड करें मेक श्योर करना है कि उसकी जो साइज हो, जो कि आपको यहां पे दिख रही है, वो लेस देन 60 या 70 केबी के अंदर हो। मतलब कि अगर आपकी हाई इमेज साइज होगी तो वो इमेज लोड नहीं होगी और अल्टीमेटली आपकी साइट पे LCP के, FID के इश्यूज आएंगे, जो कि कोर वेब वाइटल में आपकी साइट फंस जाती है और स्पीड लोडिंग रिड्यूस हो जाती है। इसलिए सेकंड जो तरीका है उसमें आपको इमेज के साइज पे फोकस करना है। जैसे 54 केबी की जो साइज है यहां पर मैंने डिसाइड की हुई है, दैट मींस कि ये इस इमेज को ओरिजिनल साइज हो सकती है 1 और 2 एमबी, मैंने उसको कॉम्प्रेस करके कर दिया 50-60 केबी। तो आप जितने भी इमेज उठा के देख लें, मान लीजिए मैं इसको देखता हूं, आपको नजर आ रहा है 64 केबी। अगर आप नीचे जाएंगे इसकी इमेज की बात करूं, लेट्स सी यहां पे कितने 35 केबी। अगर आप नीचे की तरफ जाएंगे यहां पे दिख रहा है 42 केबी। तो कहीं ना कहीं आपको मेरी इमेज की साइज लेस देन 60-70 केबी दिखाई देगी, which is a recommended one. Well, जब भी इमेज साइज की बात आती है, लोग दो तरीके की बात करते हैं कि भाई यहां पे जो इमेज दिख रही है उसका लेंथ और विड्थ क्या होना चाहिए या फिर इसका साइज क्या होना चाहिए। देखिए, अगर आप एक वेल ऑप्टिमाइज्ड थीम को यूज करते हैं तो ये इमेज साइज अपने हिसाब से ऑटोमेटिकली चेंज होती रहती है। जैसे मैं इंस्पेक्ट पे क्लिक करता हूं, आपको नजर आ रहा है अभी ये कुछ ऐसे दिख रही है, लेकिन इसी रिस्पॉन्स को मैं मोबाइल व्यू में देखता हूं तो ऑटोमेटिकली इमेज कॉम्प्रेस होगी। तो ये थीम का पार्ट है, इमेज के साइज को कम ज्यादा करना। आपको मेक श्योर करना है इमेज की साइज कि वो कितने केबी की साइज है, कितने एमबी की इमेज है। कोई भी इमेज हाई एमबी और हाई रिजोल्यूशन में आपको नहीं रखना है। अभी आप बोलेंगे भाई इसमें तो बहुत ही टिपिकल प्रोसेस हो जाएगा, हम जो भी इमेज अपलोड करेंगे उसको कॉम्प्रेस करना है फिर अपलोड करना है। जी नहीं, आप क्या करेंगे, अगर आपका पास वर्डप्रेस का ब्लॉग है तो आपको जाना है प्लगइन के सेक्शन में और यहां पर सर्च करना है ShortPixel. अदरवाइज मैं उसके लिंक नीचे दे दूंगा। तो ये जो प्लगइन आता है ShortPixel, इस प्लगइन को आपको इंस्टॉल करना है।
रिमेंबर ये सबसे बेस्ट प्लगइन है इमेज ऑप्टिमाइजेशन को लेकर के और फ्री है। अगर आप नीचे दी हुई लिंक को क्लिक करेंगे तो आपको 100 क्रेडिट फ्री मिलेंगे और एवरी मंथ भी 100 इमेजेस आपको फ्री मिलती जाएगी, जिससे आप कॉम्प्रेस कर सकते हैं। तो ये वाला प्लगइन आपको इंस्टॉल करना है। अब ये प्लगइन दिखता कैसे है? अगर मैं इंस्टॉल प्लगइन के सेक्शन के अंदर जाता हूं तो जैसे आप इसको इंस्टॉल कर देते हैं, एक्टिवेट कर देते हैं, अगर मैं नीचे की तरफ जाता हूं, बहुत सारे प्लगइन अपडेट होने बचे हैं, पर अगर मैं नीचे की तरफ जाता हूं तो जैसे हमने बोला कि ShortPixel, तो ये वाला ये है, इसको मैं सेटिंग के अंदर जाता हूं, देन अगर आप नजर आएगा कि आपको यहां पर इसने मेरी सारी इमेजेस को कॉम्प्रेस करके रखा हुआ है, जिससे क्या करता है कि मैं दो एमबी की इमेज भी अपलोड करता हूं, यहां पर ऑटोमेटिकली उसको कॉम्प्रेस करके 60 और 70 एमबी में कन्वर्ट कर देता है और इमेज की क्वालिटी को मेंटेन करता है। तो आप ShortPixel जैसे प्लगइन को इंस्टॉल करके सेटअप करो, उसका डिटेल वीडियो में नीचे दे दूंगा कैसे इंटीग्रेशन होता है, लेकिन ये प्लगइन आपकी इमेज के साइज को मिनिमाइज कर देंगे, जिससे कि आपका इमेज क्विकली लोड होगा। Number two which is quite important. लेकिन तीसरा सबसे बड़ा पंगा होता है किस टाइप की इमेज यूज करें। एग्जाम्पल के लिए जेपीजी टाइप के फॉर्मेट होते हैं, पीएनजी टाइप के फॉर्मेट होते हैं, लेकिन गूगल जो रिकमेंड करता है गाइस वो है वेब पी टाइप का फॉर्मेट। तो आपको जो यूज करना है वो है वेब वर्जन ऑफ इमेजेस, और ये गूगल का ओन डेवलप्ड इमेज टाइप है। ये क्या करता है कि जैसे ShortPixel जैसी इमेजेस जो ऑलरेडी आपकी इमेज को 30-40 केबी में कन्वर्ट कर देता है, वेब पी क्या करता है उसको और फर्दर 20 से 30% रिड्यूस करके सेम क्वालिटी की इमेज क्विकली लोड करके देता है। इसलिए गूगल रिकमेंड करता है कि मोस्ट ऑफ द ब्राउजर्स जो भी इसको सपोर्ट करते हैं वो वेब पी टाइप का फॉर्मेट यूज करें। एग्जाम्पल के लिए अगर आप यहां पे देखेंगे वेब पी टाइप का जो फॉर्मेट होता है वो मोस्ट ऑफ द ब्राउजर में सपोर्ट करता है। जैसे क्रोम में कोई वेबसाइट खोलता है, फायरफॉक्स में खोलता है, एज में खोलता है, सफारी में खोलता है, किसी में भी आपकी साइट खुलती है तो ऑटोमेटिकली वेब पी टाइप के फॉर्मेट की इमेज ओपन होती है जो क्विकली लोड होती है, लोअर साइज होती है, जिससे कि आपकी साइट की लोडिंग स्पीड बढ़ जाती है। तो भाई इसको फिर से आगे आगे कैसे कन्वर्ट, जैसे आपने पहले इमेज बनाया उसको आपने प्लगइन से कॉम्प्रेस किया, अभी कॉम्प्रेस इमेज को वेब पी फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है। वर्ल्ड इंटरेस्टिंग पार्ट, ये काम भी आपके लिए आसान हो जाएगा अगर आप ShortPixel टाइप के प्लगइन को यूज करते हैं। जैसे आपने इसको इंस्टॉल किया, ये पहले क्या करेगा, आपकी इमेज को लॉसलेस या फिर लोजी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा, जिससे कि उसकी साइज रिड्यूस हो जाए। फिर आपको एडवांस के सेक्शन में जाना और यहां पे दिख रहा है क्रिएट वेब पी वर्जन। जैसे आप इसको इनेबल कर देते हैं ऑटोमेटिकली आपकी सारी इमेजेस को वेब पी में कन्वर्ट कर देता है। और ये प्लगइन क्या करता है, जब भी कोई बंदा आपकी वेबसाइट को जहां जहां पे भी वेब पी फॉर्मेट सपोर्टेड है वहां पर ओपन करता है, अल्टीमेटली अगर आप यहां पे जाकर देखेंगे जैसे कि क्रोम हो गया, फायरफॉक्स, जहां जहां पे भी सपोर्ट करता है वो ऑटोमेटिकली वहां पर वेब पी फॉर्मेट की इमेजेस देगा। और जहां जहां पे सपोर्ट नहीं करता है वहां पर जो भी अपने पीएनजी जेपीजी जो उसने कॉम्प्रेस करके रखा है उसको ऑटोमेटिकली वहां पर लोड कर देता है। तो आपका हेडेक खत्म, आपने प्रॉपरली इमेज का SEO कर दिया, उसको ऑप्टिमाइज कर दिया और ये डिलीवरी का प्रोसेस भी ये वाला प्लगइन आपके लिए कर देगा जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। बस ये काम आपको करना और आपका काम बन जाता है। एक और चीज, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ब्लॉग पोस्ट के मिडिल में इमेजेस ऐड करते हैं। एग्जांपल के लिए अगर मैंने यहाँ पे इमेज अपलोड किया है, मैं जाऊंगा और यहां पे मैं सर्च करूंगा इमेज, जैसे कि मैं इमेज जो भी मुझे अपलोड करना है, और यहां पे मान लीजिए कि मैं सेलेक्ट इमेज, कोई भी एक इमेज अपलोड करता हूं। तो एक और चीज आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप कोई इमेज अपलोड करें कंटेंट के मिडल में, तो आप देख पा रहे हैं ऑलरेडी ये इमेज के अंदर तो वो सारी चीजें एडेड है। तो जैसा आप इमेज अपलोड करते हैं, यहां पर देख रहे हैं आपको कैप्शन था, आपको कैप्शन पे क्लिक करके यहां पर भी उस इमेज के बारे में कुछ लिख देना है जो भी आपको लगता है। जैसे कि आप लिख सकते हैं यहां पर टेलीग्राम, कुछ भी ऐसा कीवर्ड ऐड कर दो कि कहां से इसका सोर्स है, ताकि गूगल को पता लगे कि आपने इमेज कहां से लिया। तो ये आपको भी SEO पर्सपेक्टिव से क्वाइट इंपॉर्टेंट है। तो ये आप करेंगे अगर कोई इमेज आप ऐड करते हैं, अदरवाइज उस इमेज के साथ में अल्ट टेक्स्ट तो आपको ऐड करके रखना ही है। अगर ये आप काम करते हैं तो there is a higher chances कि आपकी इमेजेस भी गूगल में इमेज सर्च में तो टॉप पे दिखेगी दिखेगी, साथ ही साथ अगर आप ऑल में जाकर के देखेंगे यू will figure out कि आपकी इमेजेस यहां पे भी रैंक करने लगेगी। दैट इज नंबर वन, जिससे कि आप इमेज रैंकिंग में हायर आ सकते हैं और गूगल से मैक्सिमम Traffic गेन कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी 18% से ज्यादा सर्चेस के अंदर इमेजेस दिखाई देती है, which is quite helpful. Quite interesting लगा, कमेंट करके जरूर बताओ। अभी बारी आती है गाइस नंबर टू। अभी दूसरा कौन सा प्रोसेस है? एग्जाम्पल के लिए अगर आप इस ब्लॉग पोस्ट को ओपन करके देखते हैं, दूसरा जो प्रोसेस है गाइस उसके अंदर सबसे क्वाइट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है, अगर आप इसको देखेंगे यहां पर नंबर टू के अंदर, वो है Pinterest. जी हां, अगर आप देख रहे हैं कि आपकी साइट गूगल पर रैंक नहीं कर रही है, आपको गूगल से कोई भी आउटकम नहीं मिल रहा, आपने कितने भी इमेजेस अपलोड कर दिए, लेकिन जब, जब भी आप कुछ ऐसे कीवर्ड ढूंढते हैं, जैसे एग्जांपल के लिए हाउस डेकोरेशन आइडिया, अगर आप होम कैटेगरी में हैं तो आप स्क्रॉल करके देखेंगे कि गूगल क्या करता है, Pinterest को रैंक करता है, क्योंकि Pinterest पूरी इमेज सर्च बेस्ड वेबसाइट है। जैसे मैं Pinterest को क्लिक करता हूं, आपको Pinterest पे अकाउंट बनाना है, Pinterest पे अपनी इमेजेस अपलोड करने और वहां से अपने ब्लॉग पोस्ट को लिंक करते जाना है। वेल, पूरा Pinterest का डिटेल कैसे यूएसए यूके से Pinterest से Traffic आ सकता है, कैसे Pinterest पे इमेज बनाए, अगर आपको जानना है तो मैं एक डिटेल वीडियो का लिंक नीचे दे दूंगा, वो आपको डिटेल में एक्सप्लेन करेगा। लेकिन एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि ये मेरी website sound proof idea dot com website है और इस पर्टिकुलर वेबसाइट के मैं डैशबोर्ड पे जाता हूं, यहां पर पिछले सालों से मैंने कोई इमेज अपलोड नहीं की, लेकिन अभी भी आप देख सकते हैं हर महीने यहां पे 6000 विजिटर्स मेरी इमेजेस को देखते हैं। उसमें से कितने ही लोग होंगे जो क्लिक करके मेरी वेबसाइट पे भी जाते हैं। तो कुछ ऐसे इमेजेस आप डिजाइन कर सकते हैं और उसके साथ अपने ब्लॉग पोस्ट को लिंक कीजिए, तो जो Pinterest का पावर है जिसमें उसकी इमेजेस टॉप पे रैंक करती है, वहां से भी आपकी साइट पर Traffic चला जाएगा। तो आप Pinterest को यूज कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि आपकी वेबसाइट पर इमेज से Traffic आए, अगर आपका इमेज SEO से काम नहीं बन रहा। उसका रीजन है कि मोस्ट ऑफ द टाइम जब भी इमेजेस की बात आती है तो कहीं ना कहीं गूगल Pinterest को वेटेज देता है और Pinterest को टॉप टेन रिजल्ट्स के अंदर दिखाता ही दिखाता है। जब भी आप आइडियाज की बात करें, जैसे मैंने लिखा होम डेकोरेशन आइडिया, राइट, अभी मैं देखता हूं यहां पे स्टूडियो यूज डेकोरेशन आइडिया, कुछ भी मैंने लिखा, फिर से यहां पे Pinterest आया। तो आपको कहीं पे भी आइडियाज की बात आती है, ऐसे जो इंटेंट बेस्ड कीवर्ड होता है जहां पर लोगों को विजुअल्स देखने होते हैं, वहां पर आपकी definitely site from the Pinterest rank करेगी अगर आपने Pinterest को फुलफिल यूज किया। तो मेक श्योर आप उस वीडियो को डिटेल में जाकर देखें, उसको मैं यहां पे रिपीट नहीं करूंगा। और तीसरा सोर्स जिसको कोई डिनाई नहीं कर सकता गाइस, वो है गूगल का वेब स्टोरीज। जी हां, Web stories है क्या जिनको नहीं पता, तो हमने इस पे भी एक डिटेल वीडियो बनाया कैसे वेब स्टोरीज को बनाया जाए, कैसे वेब स्टोरीज गूगल में रैंकिंग में आपको हेल्प कर सकती है। लेकिन अगर आप स्क्रॉल करके देखेंगे तो जब भी आप गूगल क्रोम का आपके ब्राउजर में, मोबाइल में खोलते हैं तो वहां पर एक डिस्कवर के नाम से ऑप्शन आता है और वहां पर कुछ ऐसी इमेजेस आपको दिखाई देती है, राइट, जहां पे इमेज होता है, इमेज के साथ कुछ टेक्स्ट होता है। यहां पर आपके आपके ब्लॉग पोस्ट को भी आप लिंक कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से अगर आप Google web stories पे फोकस करते हैं, Google web stories बनाते हैं, तो आपके चांसेस ज्यादा है कि आपको इमेज से भी Traffic आ सकता है। और Google web stories कैसे दिखती है, तो अगर आप देखेंगे यहां पर जब भी आप क्रोम ब्राउजर को ओपन करते हैं तो आपको यहां पे नीचे डिस्कवर का ऑप्शन दिखाई देता है, सर्च दिखाई देता है। इसके बाद आप सर्च करते हैं, राइट, तो जो डिस्कवर में आपको कुछ ऐसा स्लाइडर दिखाई देता है जहां पे स्टोरीज लिखा रहता है, तो ये इमेजेस होती है जो लोग वाया वेब स्टोरीज अपलोड करते हैं। तो अगर आपने Google web stories को यूज किया है तो वहां से भी आप इमेज SEO के थ्रू अपनी साइट पे Traffic लेके आ सकते हैं। वेल, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि Google web stories को कैसे क्रिएट करना है, किस तरीके से Google web stories से आप रैंक कर सकते हो, उसका किस तरीके से SEO होता है, तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा आप ये वाला वीडियो अभी जाके देख लें।